उनाओ में तीन नाबालिक लड़कियों का मामला तूल पकड़ता जा रहा है एक तरफ घटना को लेकर राजनीतिक बयान बाजी जारी है तो वहीं दूसरी तरफ प्रशाशन की बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है ये वीडियो सोचल मीडिया पर काफी वारल हो रहा है जिसमें कुछ लोग शव को ले जाते दिख रहे है दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो उननाओ के बबरुह गाओं का है मृतिका की शव को ले जातनी के लिए प्रशाशन ने स्ट्रेचर तक नहीं दिया है परिजन शव को हाथ में उठा कर ले जाते दिख रहे है बता दे उननाओं में खेट में तीन नाबालिक दलित लड़कियां बेहोशी की हालत में मिली जिससे हड़कम मजगया था ये दिल दहला देरे वाला मामला असोहा थानशेत्र के बबुरुह गाओं का है जहां तीनों लड़कियां बेहोशी की हालत में डुपटे से बंधी मिली थी इन में से दो की मौत हो चुकी थी जब की एक की हाला तभी गंभीर है इस मामले में पुलिस ने हो रहे विवाद के बीच मॉर्डर का केस दर्श कर लिया है दोनों लड़कियों की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के मुताबिक जहरीला पदार्थ खाने से दोनों की मौत हुई है मौत से करीब 6 घंटे पहले दोनों ने खाना खाया था दोनों के पेट में 100 से लेकर 80 ग्राम तक खाना मिला है खाने में जहर होने की वज़े से मौत हो गई मृत लड़कियों के शरीर पर कोई भी चोट के निशान नहीं मिले है झाल